सबी बक्तों को शिरी शिवाय नमस्तू ब्या मरहर महादेव जेश्ट शरमबेश्वर सोंबा जोकी आठ माई के दिन है शरमबेश्वर महादेव के तीन हैसे उपाए जिनको करने से आपके शरीर की सारी समस्या है यदि कोई व्यक्ति बहुत गुस्सा कर रहा है या फिर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा व्यसान में डूबा हुआ है बहुत ज़्यादा ही शराब पीता है तो उसकी शराब भी छूड जाएगी तो शरमबेश्वर महादेव का सबसे पहला हो पाए यदि आपके शरीर में कोई समस्या है किड्नी लीवर से समबंदित कोई समस्या है या फिर डाइलेसेस चल रहा है तो आपको क्या करना होगा 108 कमल गट्टे के जो माला आती है उस माला को लेना है और इस माला को बगवान शंकर के शिवलिंग पर समर्पित कर देना है समर्पित कर दीजिए थोड़ी देर बाद में इस माला को उठा लीजिए उठाने के बाद में आपको आपके पास में 108 बेल पत्र और रखने होंगे अब इस माला का एक बार आपको चाप करना है जैसे ही आप एक कमल गट्टा आगे बढ़ा है यानि कि आप माला जबने के लिए एक कमल गट्टा को गिने तो गिनते समय आपको नाम लेना है श्रम बेश्वर महादेव श्रम बेश्वर महादेव का नाम लेजिए और एक कमल गट्टा जैसे आगे बढ़ा है माला में से तो एक बेल पत्र बोले नाथ को समर्पित कर दीजिए इसी प्रकार दूसरा कमल गट्टा आगे बढ़ाएंगे श्रमबेशवर महादियों का नाम लेंगे और साथ में एक बेल पत्र समर्पित करेंगे इस प्रकार 108 कमल गट्टे की माला आपको पून करनी है और साथ में 108 बेल पत्र बोले नात के शिवलिंग पर समर्पित कर देना है अब उसके बाद में थोड़ा सा जल वगवन शंकर के शिवलिंग पर समर्पित कीजिए पिल्कुल थोड़ा सा जल करना है आपको इतना कि आप उस जल का आजमन कर सके और जब वो जल शेवलिंग से नीचे गिरे तो अपने हाथ में उस जल को ले लीजिए श्रमबेश्वार महादेव का नाम लेकरी उस जल का आजमन कर लीजिए आपके शरीर की जो भी समस्चा होगी वो किडिन लीवर से संबन्द तो या किसी से भी संबन्द तो श्रमबेश्वार महादेव उस समस्चा को पूर्ण नजर समाप्त कर देंगे ये उपाए सोंबार की दिन कीजिए निश्चित ही आपको आपके शरीर की रोगों से निजात मिलेगा अब हम चलते हैं दूसरे उपाई के तरफ जो ही है श्रमबेश्वार महादेव का ही उपाई और शरमबेश्वार महादेव का नाम लेकर वो एक गिला जल उस व्यक्ति को पकड़ा दीजे या उस व्यक्ति ने वूपानी पी लिया तो वो पाँच मिनिट के अंदर अंदर शांत हो जाएगा उसका घुस्ता शांत हो जाएगा और जो कुछ भी बोल रहा होगा वे भी बोलना बंद कर देगा शर्मबेशवर महादेव का इतना प्रमाण है अब शर्मबेशवर महादेव का तीसरा उपाय यदि कोई बच्चा गलस संगत में जा रहा है या फिर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा ही शराब का सेवन कर रहा है शराब छोड़ी नहीं रहा है तो आपको क्या करना है एक लाल कपड़ा लेना है एक लाल कपड़े में पांच लॉंग लीजिए और साथ में पांच काली मिर्ची लीजिए पांच लॉंग और पांच काली मिर्ची लेकर एक लाल कपड़े में बांज लीजिए और इनको सोमवार के दिन बाला जी के मंदिर में जोकी हन्वान जी का मंदिरो उस मंदिर के अंदर हन्वान जी के सम्होंच में रख दीजे अगले दिन इस 5 काली मिर्च और 5 लॉंग को ले आईए 200 ग्राम पाणी में इनको उबाल लीजे थोड़ी देर उबालना है आपको 5-10 मिन और उसके बाद उस पानी को ठंडा हो जाने के बाद में थोड़ा थोड़ा पानी जो व्यक्ति शराब का सेवन करता है जो बच्चा गलत संगत पर जा रहा है उसके खाने में मिला कर देना प्रारम कर दीजिए श्रमबेशवर महादे यदि वो व्यक्ति शराब पीता है तो उसकी शराब छुड़वा देंगे शराब से दूर भागने लग जाएगा और यदि कोई बच्चा गलत संगती पर जा रहा है तो वह सही संगती पर आ जाएगा श्रमबेशवर महादेव का इतना प्रामान है श्रमबेशवर शिरीशिवार नमस्तूपया